Hello guys, welcome back, welcome to eye care taker. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या हमारे चश्मे पहनने से हमारी आंखों को कुछ फ़ायदा होता है, हमारे चश्मे पहनने से हमारी आंखों में क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, क्या-क्या नुकसान होते हैं। आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं कि हमारी आंख को चश्मा पहनने से क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। अगली वीडियो में हम बताएंगे कि हमारे आँख चश्मा पहनने से हमारी आंखों के लिए डिसएडवांटेज क्या है, नुकसान क्या है। तो अब हम फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। अगर आपका नंबर, मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपका नंबर माइनस में माइनस वन तक है या फिर प्लस में पॉइंट सेवन फाइव या वन तक है, तो आप अपनी मर्ज़ी से चश्मा लगा सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से चश्मा ऐसे लगा सकते हैं अगर आपको बिना चश्मे के कोई भी दिक्कत नहीं आ रही, अगर आपको बिना चश्मे के भी ठीक दिखता है, आपको कम तो दिखेगा थोड़ा, क्योंकि अगर आपका प्लस वन या माइनस वन नंबर है तो आपको उतना साफ नहीं दिखेगा। अगर आपको बिना चश्मे के आपका काम चल रहा है, कोई आपको सर में दर्द नहीं हो रहा, आंखों में स्ट्रेन नहीं पड़ रहा, आंखों में भारीपन नहीं हो रहा, आंखों में दर्द नहीं हो रहा, आंखों से पानी नहीं आ रहा, अगर आप एसिम्टोमेटिक है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आ रही बिना चश्मा लगाने से, तो आप भी चश्मा लगाना छोड़ सकते हैं। आप बिना चश्मे के अपने सारे काम कर सकते हैं इसलिए। पर वो एक केस में अप्लाई नहीं होता ये चीज़, बच्चों के केस में। बच्चों के केस में क्यों अप्लाई नहीं होता? अगर बच्चे का फोविया या फिर अगर बच्चे का जो विज़न है वो सिक्स बाई सिक्स नहीं है तो हमको उसको चश्मा पूरे टाइम पहनाना पड़ेगा। इस टॉपिक के ऊपर मैं थोड़ा बड़ी वीडियो बाद में बनाऊंगा जिसमें मैं डिटेल से ये चीज़ आपको समझाऊंगा। अभी आप यंगस्टर के बारे में, एडल्ट लोगों के बारे में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं बता रहा हूँ कि अगर उनका एक नंबर तक है तो वो अपनी मर्ज़ी से चश्मा लगा सकते हैं। अगर उनको कोई दिक्कत नहीं है तो वो चश्मा ना लगाएं, अगर उनको कोई दिक्कत आ रही है तो वो चश्मा लगाएं। बाकी अब हम बात करते हैं कि जिनका नंबर एक से ज़्यादा है, दो, तीन, चार, पाँच है। पहली बात तो उन लोगों को बिना चश्मे के बहुत कम दिखेगा, जब वो दूर देखेंगे तो उनको कम दिखेगा तो उनको दिक्कत आएगी। अगर वो लोग चश्मा लगाने लग जाते हैं तो फिर उनको बिना चश्मे के बहुत कम दिखेगा, जिसकी वजह से लोगों को हैबिट पड़ जाती है। फिर कि जब आप एक बार एच डी टी वी अगर आप देख लेते हो तो हमको ब्लैक एंड वाइट में अच्छा नहीं लगता। इसी तरह अगर हमको दूर का नहीं दिख रहा, हमारा दो या तीन नंबर है तो हमको दूर का बहुत धुंधला दिखता है। अगर हम चश्मा लगा लेते हैं हमको सबको साफ दिखने लग जाता है, पेशेंट को वो चीज़ क्लैरिटी मिलने लग जाती है, उसके बाद पेशेंट भी चश्मा पहनने लग जाता है।
ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि आपको चश्मा लगाना ही लगाना है या फिर चश्मा नहीं लगाना। आप चश्मा अगर मन है तो लगाइए, अगर आपको साफ देखना है तो आप चश्मा लगाइए, या अगर आपको मन है कि मुझे चश्मा नहीं लगाना या मुझे कॉस्मेटिक लुक खराब कर रहा है तो आप मत लगाइए। अगर सिलेंड्रिकल नंबर की हम बात करें तो केस थोड़ा अलग हो जाता है, जिसकी वजह से सर दर्द आपको होता है, तो उसमें आप चश्मा लगा सकते हैं अगर आपका भी सिलेंड्रिकल नंबर है, या फिर आपका भी नंबर अगर कुछ ज़्यादा है, आपका केस कुछ ज़्यादा सीवियर है, तब भी आप अपना चश्मा पहन सकते हैं। बाकी जो कुछ सीवियर केस होते हैं या फिर कुछ डिफरेंट केस होते हैं उनकी बात हम अलग वीडियो में करेंगे। अगर आपका भी कोई केस सीवियर है या आपको भी ऐसा लगता है कि नहीं मैं तो इस जो सर ने बताया है उससे मेरा केस कुछ अलग है, तो वो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं सबके रिप्लाई देता हूं, आपका भी रिप्लाई दे दूंगा और आपको बेस्ट प्रिस्क्राइब करूंगा। अभी जो हमने बात करी है वो मोस्टली पर्सन की बात करी है, जैसा 90% लोगों में होता है। बाकी और फ़ायदे की हम बात करें तो जैसे जब बच्चे बड़े लोग जब डिजिटल डिवाइसेस के सामने बैठते हैं, कंप्यूटर या फ़ोन चलाते हैं, तो आजकल इतने अच्छे मार्केट में ब्लू कट लेंसेज आ गए हैं जिसको वो यूज़ कर सकते हैं, जिससे उनकी आँखों पे ज़ोर ना पड़े, उनकी आँखों पे ब्लू लाइट जो आती है उसका इफ़ेक्ट ना पड़े, उससे अपनी आँखों को वो स्ट्रेन ना दें। अगर उनका पावर का चश्मा है तो वो लोग यूज़ कर सकते हैं ब्लू कट लेंसेज के साथ, जिससे ब्लू लाइट से भी उनकी आंखें बचेंगी और अगर उनको थोड़ा कम दिख रहा है या स्ट्रेन पड़ रहा है तो वो भी थोड़ा उनको क्लियर हो जाएगा। बाकी जब लोग ड्राइविंग करते हैं, जब उनको अगर स्ट्रेन पड़ रहा है तो वो लोग चश्मा लगाएं ताकि उनको और ज़्यादा क्लैरिटी मिले और ज़्यादा विजन, विजन उनका अच्छा हो। अगर आपको कॉस्मेटिक लुक के लिए या फिर आप पार्टी वगैरह में जा रहे हैं, आप नहीं लगाना चाहते तो वहाँ आप अवॉइड कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको चश्मा पूरे टाइम लगाना है या फिर अगर आप चश्मा थोड़ी बहुत देर नहीं लगाएंगे या जब आपका मन नहीं है तब नहीं लगाएंगे तो आपका चश्मा का नंबर बढ़ेगा। ये सब मिथ है, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता। जब आपको स्ट्रेन पड़े, जब आपको लगे कि हाँ मुझे चश्मे की ज़रूरत है, आप लगाइए। जब आपको लगे कि मुझे चश्मे की ज़रूरत नहीं है, मुझे कॉस्मेटिकली अच्छा दिखना है, तो आप ना लगाएं। किसी भी लोगों की मिथ में ना आए कि चश्मा ना लगाने से नंबर बढ़ेगा या ऐसा कुछ होगा। बाकी जैसा मैंने बोला कि अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे से बात कर सकते हैं, मेरे से पूछ सकते हैं अगर आपको कोई डाउट है तो। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि डिसएडवांटेज क्या है चश्मा लगाने के और चश्मे से क्या-क्या दिक्कत आ सकती है। Thank you for watching my video, please like and subscribe.